हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel toppers classes by SSS में फिर से एक बार पुनः स्वागत है। अभी हम लोग JAC BOARD CLASS-11 PHYSICS में जारी हुए टर्म टू एग्जाम 2022 के लिए Model Set-1 का कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे बिल्कुल सरल शब्दों में। तो चलिए अभी हम लोग JAC BOARD CLASS-11 PHYSICS में टर्म टू एग्जाम 2022 के लिए जारी हुए Model Set-1 का कंप्लीट सॉल्यूशन देखते हैं बिल्कुल सरल शब्दों में फिजिक्स का। देखिए सेक्शन ए से, सेक्शन ए में एक अंकीय यानी वन मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, एक गुना पाँच बराबर पाँच तो क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर एक से न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम का उल्लेख कीजिए, यानी न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम को लिखना है, उल्लेख करना है। उत्तर, न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला आकर्षण बल उन दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है एवं उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम क्या कहता है? किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला आकर्षण बल उन दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है एवं उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात F समानुपाती M one into M two बटे आर स्क्वायर, ठीक है। यानी बल समानुपाती होगा दोनों पिंडों के द्रव्यमान M one into M two का और व्युत्क्रमानुपाती होगा उनके बीच की दूरी यानी आर स्क्वायर का, ठीक है। तो F बराबर हो जाएगा capital G into M one M two बटे आर स्क्वायर, जहां कैपिटल जी एक समानुपातिक नियतांक है जिसे सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहा जाता है। तो आप क्या समझें, F बराबर फॉर्मूला होता है capital G into M one M two बटे आर स्क्वायर, जहां कैपिटल जी एक समानुपातिक नियतांक है जिसे सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहा जाता है, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर टू को समझिए। स्मॉल जी और कैपिटल जी के बीच अंतर लिखिए। स्मॉल जी और कैपिटल जी में क्या अंतर है? उत्तर, स्मॉल जी गुरुत्वीय त्वरण को सूचित करता है जो एक सदिश राशि है, जबकि कैपिटल जी सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक को सूचित करता है, जो एक अदिश राशि है। यानी स्मॉल जी का मान पृथ्वी के अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होता है, जबकि कैपिटल जी का मान सभी स्थानों पर एक समान होता है। याद रखिएगा, स्मॉल जी को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं, कैपिटल जी को सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं। स्मॉल जी एक सदिश राशि है जिसका मान पृथ्वी के सतह पर 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, लेकिन कैपिटल जी एक अदिश राशि है, ठीक है, जिसका वैल्यू पृथ्वी के सभी स्थानों पर एक समान होता है, लेकिन स्मॉल जी का मान पृथ्वी के अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग होता है। जैसे पृथ्वी के केंद्र पर स्मॉल जी का मान शून्य होता है, पृथ्वी के सतह पर 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है, लेकिन कैपिटल जी का मान पृथ्वी के सभी स्थानों पर, चंद्रमा पर, सभी जगह पर एक समान होता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, प्रतिबल के प्रकार लिखिए। प्रतिबल कितने प्रकार के होते हैं? प्रतिबल दो प्रकार के होते हैं। उत्तर, प्रतिबल दो प्रकार के होते हैं, पहला अभिलंब प्रतिबल, दूसरा अपरूपण प्रतिबल। याद रखिएगा, प्रतिबल का दो प्रकार होता है, पहला अभिलंब प्रतिबल और दूसरा अपरूपण प्रतिबल। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर को समझिए। वर्षा की बूंदों का आकार गोलाकार क्यों होता है? वर्षा की बूंदों का आकार गोलाकार यानी गोल गोल क्यों होता है? उत्तर, किसी भी द्रव के सतह पर एक तनाव बल कार्य करता है जिसे द्रव का पृष्ठ तनाव कहते हैं। इस तनाव के कारण द्रव के सतह का क्षेत्रफल कम होता जाता है। गोलाकार वस्तु की सतह का क्षेत्रफल सभी आकार के क्षेत्रफल से कम होता है, इसीलिए पृष्ठ तनाव के कारण वर्षा की बूंदें गोलाकार हो जाती है। क्या समझ में आया? किसी भी द्रव के सतह पर एक तनाव बल कार्य करता है जिसे द्रव का पृष्ठ तनाव कहते हैं। इस तनाव के कारण द्रव के सतह का क्षेत्रफल कम होते जाता है, इसीलिए पृष्ठ तनाव के चलते वर्षा की बूंदें गोलाकार हो जाती है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर फाइव को समझिए। समतापीय एवं रुद्धोष्म प्रक्रिया में क्या अंतर है? समतापीय एवं रुद्धोष्म प्रोसेस में क्या अंतर है? उत्तर, समतापीय प्रक्रिया में निकाय एवं बाह्य वातावरण के बीच ऊष्मा का आदान प्रदान होता है, जिससे कि निकाय का ताप स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है। परंतु रुद्धोष्म प्रक्रम में निकाय व बाह्य वातावरण के बीच ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है, जिससे कि निकाय का ताप बदल जाता है। क्या समझ में आया?
समतापीय प्रक्रम में निकाय और बाह्य वातावरण के बीच, यानी बाहरी वातावरण के बीच उष्मा का आदान प्रदान होता है, जिससे कि निकाय का ताप स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है। परंतु रुद्धोष्म प्रोसेस में, रुद्धोष्म प्रक्रम में निकाय एवं बाह्य वातावरण के बीच उष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है, जिससे कि निकाय का ताप बदल जाता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर सिक्स को समझिए। आवर्त गति का एक उदाहरण दीजिए जो दोलन नहीं करती है। आवर्त गति का एक उदाहरण देना है, एग्जाम्पल देना है जो दोलन नहीं करती है। उत्तर होगा एक अनवमंदित लोलक की गति या अनवमंदित स्प्रिंग द्रव्यमान प्रणाली। याद रखिएगा, एक अनवमंदित लोलक की गति या अनवमंदित स्प्रिंग द्रव्यमान प्रणाली की गति आवर्त गति का उदाहरण है जो दोलन नहीं करती है। आगे देखिए सेक्शन ए का अंतिम प्रश्न सेवन, क्वेश्चन नंबर सात को समझिए। अनुप्रस्थ तरंग गति को परिभाषित कीजिए। अनुप्रस्थ तरंग गति क्या होता है? उत्तर, जब किसी माध्यम में तरंग गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के लंबवत होती है तो इस प्रकार की तरंगों को अनुप्रस्थ तरंगे कहते हैं। अनुप्रस्थ तरंगों की गति के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, इसीलिए इसकी निर्वात में चाल तीन गुना दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होती है। क्या समझ में आया? जब किसी माध्यम में तरंग गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा के लंबवत होती है तो इस प्रकार की तरंगों को अनुप्रस्थ तरंगे कहते हैं। अनुप्रस्थ तरंगों की गति के लिए, संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, इसीलिए इसकी निर्वात में चाल three into ten to the power eight metre per second होती है। ठीक है, तो चलिए अभी हम लोग JAC BOARD CLASS-11 Physics में Model Set-1 में टर्म टू एग्जाम के लिए Model Set-1 में सेक्शन ए के सभी सेवन प्रश्नों को यानी सात प्रश्नों को व्याख्या सहित उत्तर सहित हम लोग देखें। बाकी दूसरे वीडियो में सेक्शन बी और सी को देखेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, धन्यवाद।